हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल मस्ट Study Support में। आज हम प्रॉफिट और लॉस के टॉपिक को डिस्कस करेंगे और उनके प्रश्नों को देखेंगे, ठीक है। प्रश्नों को हल करने के पहले समझ लीजिए कि प्रॉफिट और लॉस में होता क्या क्या है, ठीक है। देखिए लाभ और हानि में क्या क्या होता है। देखिए पहला होता है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य, ठीक है। क्रय मूल्य को हम कॉस्ट प्राइस भी बोलते हैं, कॉस्ट प्राइस, शॉर्टकट में इसको सीपी बोल देते हैं, ठीक है। क्या बोल देते हैं? सीपी। क्रय मूल्य क्या होता है, मतलब सीपी क्या होता है? हम किसी वस्तु को जितने रुपए में खरीदते हैं वही उस वस्तु का क्या होता है, सीपी होता है, मतलब क्रय मूल्य। खरीदी गई वस्तु को क्रय मूल्य कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए हमने सौ रुपए की कोई बुक खरीदी, बुक खरीदी तो क्या हो गया सीपी हमारा सौ रुपये, ठीक है। किसी चीज़ को खरीदना ही क्या कहलाता है, क्रय मूल्य, ठीक है। और एक होता है विक्रय मूल्य, उसको देख लीजिए, इसको बोलते हैं सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस, इसको एसपी से भी लिख देते हैं, ठीक है। एसपी मतलब सेलिंग प्राइस, ठीक है, मतलब विक्रय मूल्य। देखिए विक्रय मूल्य क्या होता है, किसी वस्तु को बेचना ही विक्रय मूल्य कहलाता है, ठीक है। मतलब हमने अगर कोई वस्तु पचास रुपए की बेची तो वही उस वस्तु का क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य। क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य, मतलब पचास रुपए क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य, ठीक है। क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य। किसी वस्तु को बेचना क्या होता है, विक्रय मूल्य, एसपी, ठीक है। अगर हमने कोई वस्तु पचास रुपए की बेची तो वही उस वस्तु का क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य, ठीक है। अब देख लीजिए लाभ क्या होता है। लाभ, मान लीजिए हमने कोई वस्तु सौ रुपए की खरीदी, खरीदना मतलब सीपी, सौ रुपए की खरीदी और उसको बेच दिया कितने में, एक सौ बीस रुपए में, मतलब सौ रुपए की खरीदी और एक सौ बीस रुपए में बेच दिया, तो लाभ क्या हो जाएगा हमारा, बीस रुपए। क्या हो जाएगा लाभ, बीस रुपए, ठीक है। तो देखिए लाभ का फार्मूला क्या निकल आएगा इधर से, लाभ बराबर हो जाएगा एसपी माइनस सीपी, मतलब विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, ठीक है। अगर हमारा विक्रय मूल्य ज़्यादा है क्रय मूल्य से तो हमें लाभ होगा, अगर क्रय मूल्य ज़्यादा है विक्रय मूल्य से तो हानि होगी। देख लीजिए, मान लीजिए कोई वस्तु हमने सौ रुपए की खरीदी और उसको बेच दिया अस्सी रुपए में, सौ की खरीदी और अस्सी की बेच दी, तो हमको क्या होगा, हानि होगी, है ना, ठीक है।
तो हानि का फार्मूला क्या हो जाएगा? सीपी माइनस एसपी, मतलब क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है। देख लीजिए, अगर सीपी बड़ा है एसपी से तो क्या होगा हमको? हानि। अगर एसपी बड़ा है सीपी से तो क्या होगा? लाभ। मतलब अगर विक्रय मूल्य बड़ा है क्रय मूल्य से तो हमें क्या होगा? लाभ। और अगर क्रय मूल्य बड़ा है विक्रय मूल्य से तो क्या होगा हमको? हानि, ठीक है। क्रय मूल्य से ही हमको हानि और लाभ का पता चलता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि लाभ और हानि का बेस क्या होता है? सीपी, ठीक है। लाभ और हानि का बेस क्या होता है? लाभ और हानि का जो बेस होता है, जो आधार होता है, वो सीपी होता है। लाभ और हानि सीपी पर ही निर्भर करती है, ठीक है। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। और क्या होता है, एक सूत्र होता है लाभ प्रतिशत। लाभ प्रतिशत का सूत्र क्या होता है? लाभ बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य। ये देखिए, हमेशा जो बेस क्या होता है, बेस सीपी होता है। लाभ और हानि का जो बेस होता है वो क्या होता है? हमेशा सीपी। ये याद रखिएगा, तो सूत्र याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो लाभ प्रतिशत क्या होता है? लाभ बटे सीपी, मतलब क्रय मूल्य गुणे सौ, ठीक है। अब देखिए, हानि प्रतिशत का भी यही होता है। लाभ और हानि का जो बेस होता है वह हमेशा क्या होता है? क्रय मूल्य, ठीक है। तो हानि प्रतिशत का सूत्र क्या हो जाएगा? हानि और नीचे क्या रहेगा? हर में हमेशा क्या रहेगा? क्रय मूल्य। क्या हो जाएगा? क्रय मूल्य, मतलब सीपी। तो हानि प्रतिशत का सूत्र क्या हो जाएगा? हानि बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, लाभ और हानि का जो बेस होता है वो क्या होता है? हमेशा सीपी, मतलब हर में जो होता है क्या होता है? वो सीपी होता है, ठीक है। मान लीजिए, देखिए कोई वस्तु हमने सौ रुपए की खरीदी, मतलब विक्रय मूल्य क्या है? सौ रुपए। उसमें लाभ हो रहा हमको बीस रुपए का, लाभ हो रहा है बीस रुपए का, तो विक्रय मूल्य कितने का होगा? ठीक है, तो कैसे निकालेंगे? देखिए, सौ रुपए की खरीदी, बीस रुपए का लाभ हुआ, तो विक्रय मूल्य क्या हुआ होगा? एक सौ बीस रुपए, है ना। देखिए, सौ रुपए की खरीदी और बीस रुपए का लाभ हुआ, तो मतलब बेचा कितने का होगा हमने? एक सौ बीस रुपए का, ठीक है। तो फार्मूला क्या निकाला गया एसपी का, मतलब विक्रय मूल्य का, सीपी प्लस लाभ। अगर हम क्रय मूल्य में लाभ को जोड़ दें तो क्या निकल आएगा हमारा? विक्रय मूल्य, ठीक है। देख लीजिए दूसरी कंडीशन में अगर हानि हो रही हो तो देख लीजिए, अगर सीपी हमारा सौ रुपए है और हानि हमको बीस रुपए की हो रही है तो एसपी क्या होगा हमारा? हानि में क्या होता है एसपी?
क्रय मूल्य से कम होता है, ठीक है। एसपी क्या हो जाएगा, अस्सी रुपये, ठीक है। देखिए हमने कोई वस्तु खरीदी सौ रुपये की, उसको बेच दिया अस्सी को, तो हमारा क्या होगा, हानि बीस रुपये, ठीक है। तो हमारा सूत्र क्या निकल आया, एसपी बराबर सीपी माइनस हानि, ठीक है। अगर हमको हानि हो रही है तो हम क्रय मूल्य में हानि को घटा देंगे तो क्या निकल आएगा हमारा एसपी। अगर लाभ हो रहा है तो क्रय मूल्य में हम लाभ को जोड़ देंगे तो हमारा एसपी निकल आएगा, ठीक है। देखिए एक और मेथड देख लीजिए, उससे हम हमारे सारे सवाल लग जाएंगे, ठीक है। फ्रैक्शन मेथड है वो, देख लीजिए, देख लीजिए। मान लीजिए सवाल कह रहा है कि कोई वस्तु है जिस पर बीस परसेंट का हमको क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है, लाभ हो रहा है, तो उसका एसपी और सीपी बताइए, ठीक है, सीपी बताइए। तो कैसे इसको लगाएंगे, देखिए बीस परसेंट का लाभ हो रहा है तो बीस परसेंट का क्या निकाल देंगे हम, फ्रैक्शन वैल्यू। ये परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, एक बटा पाँच। ये परसेंटेज के चैप्टर में बता चुके हैं फ्रैक्शन वैल्यू कैसे निकाली जाती है, ठीक है। तो देखिए जो नीचे होता है वो हमेशा क्या होता है, सीपी। लाभ और जो हानि का बेस होता है, आधार, हर क्या होता है, सीपी होता है। जो नीचे हुआ वो क्या हुआ, सीपी। और जो ऊपर होता है वह लाभ या हानि होती है, लाभ या हानि होती है। वह क्वेश्चन के हिसाब से देख लेंगे। देखिए इसमें क्या कह रहा है, लाभ हो रहा है तो क्या हुआ, मतलब एक रुपए का लाभ हुआ। पाँच रुपए की वस्तु थी, एक रुपए का लाभ हो गया, ठीक है। तो हमारा एसपी कितना निकल आया, देखिए पाँच रुपए की वस्तु थी, एक रुपए का लाभ हुआ तो कितना हो गया एसपी, विक्रय मूल्य छः, ठीक है। देखिए सीपी भी निकल आया और हमारा एसपी भी निकल आया। अगर हानि हो रही होती तो हम घटा देते, ठीक है। एक बात याद रखिएगा, जो हमेशा जो बेस होता है वो सीपी होता है, लाभ और हानि का जो बेस होता है, जो हर में होता है वो हमेशा सीपी होता है, ऊपर होता है वह लाभ या हानि होती है, ठीक है। अगर इसी में कह देता हमको बीस परसेंट की क्या हो रही है, हानि, बीस परसेंट की हानि हो रही है, तो हमारा सीपी और एसपी क्या होगा, सीपी एसपी। तो क्या करेंगे, बीस परसेंट की हानि हो रही है तो बीस परसेंट की क्या निकाल देंगे, फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो जाएगी, बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटा पाँच। तो जो नीचे होता है वो हमेशा क्या होता है, क्या होता है, सीपी। जो नीचे होता है वो हमेशा सीपी होता है, और जो ऊपर होगा वो क्या होगा, लाभ या हानि होगी, ठीक है। तो हमारा सीपी क्या निकला है, पाँच, और एक रुपए की हानि हो रही है मतलब घाटा हो रहा है तो घटा देंगे, लाभ हो रहा तो जोड़ देंगे, घाटा हो रहा तो घटा देंगे। तो हमारा एसपी कितना निकल आया, चार। पाँच की वस्तु थी, चार में बेच दिया तो एक की क्या हो गई हमको, हानि, ठीक है। कुछ और चीजें जान लीजिए। देखिए सीपी जो है हमेशा परसेंटेज में अपने आप में क्या होता है, हंड्रेड परसेंट। सीपी जो है अपने आप में कितना होता है, हंड्रेड परसेंट अपने आप में, ठीक है। क्रय मूल्य जो है परसेंटेज में हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है।
और क्रय मूल्य को हम लागत मूल्य भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लागत मूल्य। क्रय मूल्य को हम लागत मूल्य भी बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, तो चलिए अब प्रश्नों को देखते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है किसी वस्तु का लागत मूल्य छह सौ रुपये है, यदि वस्तु को बीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा जाए तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा। हमसे क्या पूछ रहा है? विक्रय मूल्य मतलब एसपी। क्या दिए? किसी वस्तु का लागत मूल्य। लागत मूल्य क्या होता है? क्रय मूल्य। क्रय मूल्य को ही क्या बोलते हैं हम? लागत मूल्य। ठीक है, तो हमको क्या दिए? सीपी। सीपी कितना दिए? छह सौ रुपये। ठीक है, अब कह रहा बीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा जाता है, तो देखिए परसेंटेज में दिए है ना, इसको हम क्या कर लेंगे? फ्रैक्शन में तोड़ लेंगे। बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी? एक बटा पाँच। ठीक है, अब मैंने कहा तो जो नीचे होता है वह हमेशा क्या होता है? सीपी, और ऊपर क्या होता है? लाभ या हानि। वो प्रश्न में जो कह रहा है वही होगा। क्या कह रहा है प्रश्न में? लाभ कह रहा है, मतलब पाँच सीपी है और एक का लाभ हो रहा है, तो हमारा एसपी कितना हो जाएगा? देखिए पाँच सीपी है, एक का लाभ हो रहा तो एसपी हमारा हो जाएगा पाँच प्लस एक छः, पाँच प्लस एक छः। देखिए पाँच की वस्तु दी छः में बेच दी तो एक का लाभ हुआ। ठीक है, अब देखिए सीपी कितना है? पाँच, और प्रश्न में कितना दिए? छः सौ, मतलब पाँच की वैल्यू कितनी है? छः सौ, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी? छः सौ में हम पाँच का भाग दे देंगे, निकाल लेंगे, कितना हो जाएगा? पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच दूनी दस, जीरो, एक की वैल्यू क्या आ गई? एक सौ बीस। अब हमसे क्या पूछा था? वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा, और विक्रय मूल्य कितना अच्छा है, एक की वैल्यू एक सौ बीस है तो छः की वैल्यू कितनी हो जाएगी? एक सौ बीस गुणे छः, गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा? बचंग बहत्तर सात सौ बीस। ये क्या आ गया हमारा विक्रय मूल्य मतलब एसपी। क्या हो गया हमारे आंसर। ठीक है, देखिए इसको एक और तरीके से भी लगा सकते हैं। मैंने क्या कहा था, सीपी अपने आप में कितना होता है? हंड्रेड परसेंट। तो मान लेंगे सीपी क्या है? हंड्रेड परसेंट। सीपी क्या हो गया हमारा? हंड्रेड परसेंट। और लाभ कितने का हो रहा है? प्रॉफिट, लाभ हो रहा है हमारा बीस परसेंट का। ठीक है, तो एसपी हमारा कितना हो जाएगा? एसपी सौ की वस्तु थी, बीस का लाभ हो रहा तो एसपी कितना हो जाएगा? सौ प्लस बीस मतलब एक सौ बीस परसेंट। तो एसपी हमारा कितना होगा? एक सौ बीस परसेंट। अब देखिए सीपी है सौ परसेंट और इधर रुपए में कितना दिए है? छः सौ रुपये, मतलब सौ की वैल्यू कितनी है? सौ परसेंट की वैल्यू छः सौ, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? छः सौ भागे सौ, छः सौ भागे सौ काट देंगे कितना आ जाएगा? छः। एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो गई? छः। अब हमसे क्या पूछ रहा था? विक्रय मूल्य क्या होगा, और विक्रय मूल्य की वैल्यू कितनी है? एक सौ बीस परसेंट। एक परसेंट की वैल्यू छः है तो एक सौ बीस परसेंट की कितनी होगी? एक सौ बीस परसेंट की एक सौ बीस में हम छः का गुणा करा देंगे, कितना आ जाएगा?
बरछंग बहत्तर सात सौ बीस रुपये। ठीक है, ये क्या हो गया हमारा आंसर। ठीक है, तो आप इस तरह से भी लगा सकते हैं, लेकिन आप इस तरह से लगाइएगा, इस तरह से सारे सवाल लग जाएंगे आपके। तो देखिए एक बार और देख लीजिए क्या दिया था इसमें। दिए था किसी वस्तु का लागत मूल्य दिए था और कह रहा था बीस परसेंट का लाभ पर बेचा गया है, तो वस्तु का विक्रय मूल्य पूछ रहा था, मतलब एसपी पूछ रहा था। तो हम देख लीजिए बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू निकाली, एक बटा पाँच आ गई। ठीक है, जो मैंने कहा था जो हर में होता है वो क्या होता है, हमेशा सीपी होता है। ठीक है, हर में है जो वो क्या हो गया सीपी, मतलब पाँच हमारा निकला है सीपी, और एक जो ऊपर होता है वो लाभ या हानि होती है। इस प्रश्न में लाभ हो रहा है तो मतलब एक का लाभ हो रहा है। पाँच रुपए की वस्तु खरीदी, एक का लाभ था उसमें, ठीक है, तो बेचा कितने का हमने, छह रुपए की। ठीक है, अब देख लीजिए पाँच सीपी था और प्रश्न में छः सौ था सीपी, मतलब पाँच की वैल्यू छः सौ, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई हमारी एक सौ बीस। अब हमको क्या निकालना था, एसपी। एसपी हमारा कितना था, छः, एक की वैल्यू एक सौ बीस है तो छः की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक सौ बीस गुणे छः आ गई हमारी सात सौ बीस। ठीक है, इस तरह से भी आप लगा सकते हैं। ठीक है, अब अगला सवाल देखते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है एक व्यक्ति एक वस्तु को नौ सौ तीस रुपये में बेचता है तो उसे पच्चीस परसेंट की हानि होती है, तो वस्तु का क्रय मूल्य बताइए। ठीक है, आपने परसेंटेज देखा उसको तुरंत कर लीजिए, आप फ्रैक्शन वैल्यू में तोड़ लीजिए। पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, एक बटा चार। ठीक है, मैंने कहा जो नीचे होता है वो क्या होता है, सीपी, जो ऊपर होता है वह लाभ या हानि होती है। इस प्रश्न में क्या हो रही है, हानि, तो एक की हमको हानि हो गई। ठीक है, चार रुपए की वस्तु खरीदी, एक की हानि हुई तो एसपी कितना निकल आएगा हमारा, चार माइनस एक। ठीक है, हानि हो रही तो हम घटाएंगे ना, एसपी अगर निकालना है तो, तो एसपी कितना निकला है हमारा, तीन। ठीक है, चार की वस्तु थी, तीन में बेची, एक की क्या हो गई हमको हानि। ठीक है, अब प्रश्न में क्या कह रहा था, नौ सौ तीस रुपए में बेचता है, बेचना मतलब विक्रय मूल्य, मतलब तीन की वैल्यू दी है कितनी, नौ सौ तीस, तीन की वैल्यू कितनी दी है, नौ सौ तीस, तो एक की वैल्यू निकाल लेंगे इससे, नौ सौ तीस भागे तीन, भाग दे देंगे कितना आ जाएगा, तीन तरह का नौ, तीन इक्यानवे तीन, जीरो, तीन सौ दस। अब हमसे क्या पूछ रहा था, तो वस्तु का क्रय मूल्य बताइए। क्रय मूल्य कितना है, चार, एक की वैल्यू तीन सौ दस है तो चार की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार गुणे तीन सौ दस, गुणा करा दीजिए कितना आ जाएगा, जीरो चार इक्यानवे चार, चार तीन बारह, बारह सौ चालीस रुपये। तो क्रय मूल्य कितना निकला है हमारा, बारह सौ चालीस। ठीक है, कौन सा विकल्प सही है, बी नंबर। देखिए इसमें क्या दिए थे, कह रहा था एक व्यक्ति नौ सौ तीस रुपए में एक वस्तु को बेचता है, बेचना मतलब विक्रय मूल्य, नौ सौ तीस रुपये क्या था, विक्रय मूल्य, तो उसे पच्चीस परसेंट की हानि होती है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य पूछ रहा था, ठीक है। तो हमने पच्चीस परसेंट की सबसे पहले क्या कर ली, फ्रैक्शन वैल्यू निकाल ली। पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन किया, कितना आ गया, एक बटा चार। जो मैंने कहा था जो नीचे होता है वो हमेशा क्या होता है, सीपी। तो चार हमारा सीपी हो गया और एक क्या हो गई, हानि। तो एसपी हमारा कितना निकल आया, तीन। चार में एक घटा देंगे, कितना निकला है, तीन। अगर लाभ होता तो एक जोड़ देते, ठीक है। तो एसपी हमारा कितना निकला है, तीन। और क्वेश्चन में कितना कह रहा था, नौ सौ तीस रुपये, मतलब तीन की वैल्यू कितनी है, नौ सौ तीस। तो एक की वैल्यू निकाल लेंगे, नौ सौ तीस में तीन का भाग दे देंगे, कितना निकला है, तीन सौ दस। अब हमसे पूछ रहा था क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना था, चार। जब एक की वैल्यू तीन सौ दस है तो चार की वैल्यू कितनी निकल आएगी, चार में तीन सौ दस का गुणा करा देंगे, कितना आ गया, बारह सौ चालीस। यही क्या हो गया हमारा आंसर, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है एक साइकिल का विक्रय मूल्य बारह सौ रुपये है तथा बीस प्रतिशत की हानि होती है, तो साइकिल का क्रय मूल्य बताइए, ठीक है। विक्रय मूल्य दिए है और हानि दिए है, पूछ रहा है क्रय मूल्य, ठीक है। तो देखिए परसेंटेज दिए बीस परसेंट, इसको हम फ्रैक्शन में तोड़ लेंगे। बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, एक बटा पाँच, ठीक है। जो मैंने कहा था जो नीचे होता है वो हमेशा क्या होगा, सीपी, और ऊपर लाभ या हानि होगी। तो इस प्रश्न में क्या हो रहा है, हानि, तो ऊपर क्या हो गई हमको, हानि। अब हम एसपी निकाल लेंगे इधर से, एसपी कितने का, कितना निकलेगा एसपी, पाँच में एक घटा देंगे, हानि हो रही तो घटा देंगे, तो कितना हो गया एसपी, चार, ठीक है। पाँच की वस्तु थी, चार में बेच दी, एक की हानि हो गई, ठीक है। तो एसपी हमारा कितना निकला है, चार। अब क्वेश्चन में कितना दिया एसपी, बारह सौ, तो मतलब चार की वैल्यू कितनी दी है, बारह सौ। तो एक की वैल्यू निकाल लेंगे हम, बारह सौ में चार का भाग दे देंगे, भाग दीजिए कितना आएगा, चार तिया बारह, तीन सौ, ठीक है। एक की वैल्यू कितनी आ गई, तीन सौ। हमसे क्या पूछ रहा था, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है, पाँच, तो पाँच की वैल्यू कितनी होगी, एक की वैल्यू तीन सौ, तो पाँच की वैल्यू पाँच गुणे तीन सौ, कितना निकला है, पाँच तिया पंद्रह सौ। तो साइकिल का क्रय मूल्य कितना है, पंद्रह सौ, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। देखिए बेसिक से सवाल है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, एक दुकानदार एक किताब को चवालीस सौ रुपये में बेचकर दस प्रतिशत का लाभ कमाता है, तो किताब का क्रय मूल्य क्या होगा, ठीक है। विक्रय मूल्य दिए, बेचकर मतलब विक्रय मूल्य दिए, ठीक है। तो दस परसेंट की सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, फ्रैक्शन वैल्यू निकाल लेंगे। दस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक बटा दस। जो नीचे होता है वो क्या होता है, सीपी, और ऊपर जो होता है वह लाभ या हानि होती है। तो इस प्रश्न में क्या हो रहा है, लाभ, तो यह लाभ होगा, ठीक है। अब एसपी निकाल लेंगे हम इससे, दस सीपी है, एक लाभ है, तो एसपी कितना निकल आएगा, दस प्लस एक कितना निकल आया हमारा ग्यारह। ठीक है, अब प्रश्न में एसपी कितना दिए है, चवालीस सौ, मतलब ग्यारह की वैल्यू कितनी दिए है, चवालीस सौ। एक की वैल्यू निकाल लेंगे हम इससे, तो चवालीस सौ में ग्यारह का भाग दे देंगे, भाग देंगे कितना आएगा, ग्यारह चौक चवालीस, चार सौ। तो एक की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, चार सौ। हमसे क्या पूछ रहा था, किताब का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है दस, एक की वैल्यू चार सौ है तो दस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस गुणे चार सौ, गुणा करा दीजिए कितना आ जाएगा, चार हजार। ठीक है, तो किताब का क्रय मूल्य कितना हो गया, चार हजार। ठीक है, ये क्या हो गया हमारा आंसर। कौन सा विकल्प सही है, ए नंबर। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें क्या दिया, कह रहा है एक पुस्तक का क्रय मूल्य एक हजार है तथा उसका विक्रय मूल्य आठ सौ रुपये है, तो कितने प्रतिशत की हानि हुई। ठीक है, तो सबसे पहले देख लेंगे सीपी कितना दिए है, सीपी मतलब क्रय मूल्य एक हजार रुपये। ठीक है, और एसपी कितना दिए है, आठ सौ रुपये। ठीक है, मतलब एक हजार की वस्तु थी आठ सौ में बेच दी, तो हमको हानि हुई कितने की, एक हजार में आठ सौ घटा देंगे तो हानि निकल आएगी। ठीक है, एक हजार में आठ सौ घटा देंगे तो कितना निकल आया हानि, दो सौ। दो सौ हमारी हानि निकल आई। अब हमसे क्या पूछ रहा था, प्रतिशत हानि। मैंने सूत्र बताया था क्या होता है प्रतिशत हानि का, हानि प्रतिशत का सूत्र क्या होता है, हानि बटे क्या होगा बेस में, लाभ और हानि का बेस क्या होता है, आधार हमेशा क्रय मूल्य, तो हानि बटे क्रय मूल्य, प्रतिशत निकालना है तो सौ का गुणा कर देंगे। ठीक है, हल कर लीजिए। देखिए हानि कितनी की हुई है हमको, दो सौ रुपए की, क्रय मूल्य कितना है एक हजार गुणे सौ, दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो इधर बचा, एक जीरो से एक जीरो इधर कट गया, तो हानि कितनी की हुई हमको, बीस प्रतिशत की। ठीक है, ये क्या आ गया हम, हमारा आंसर, ये क्या आ गया आंसर। कौन सा विकल्प सही है, ए नंबर। ठीक है, देखिए इसमें क्या कह रहा था, एक बार और देख लीजिए। कह रहा था एक पुस्तक का क्रय मूल्य एक हजार है और विक्रय मूल्य आठ सौ रुपये है, तो कितने प्रतिशत की हानि हुई। देखिए हमने कोई वस्तु खरीदी एक हज़ार की, उसको बेच दिया आठ सौ रुपये में, तो हमको हानि कितने की हुई, दो सौ रुपये की। ठीक है, अब हमसे पूछा था हानि प्रतिशत, तो हानि प्रतिशत का क्या सूत्र होता है, हानि बटे क्रय मूल्य, मतलब जो बेस में क्या होता है हमेशा क्रय मूल्य गुणे सौ। हल कर लिया इसको रख के, हानि कितनी की हुई दो सौ की, क्रय मूल्य हमारा था एक हज़ार गुणे सौ, हल कर लिए कितना है बीस परसेंट। ठीक है, देखिए लाभ और हानि के कुछ बेसिक से सवाल थे। ठीक है, ठीक है, तो आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।